हेलो स्टुडेंट मैं पवन भमुरिया उडान डिजिटल के आनलाइन प्लेटफर्म पर आपका सागत करता हूं आज हम करन्ट इलेक्ट्रिसिटी फिजिक्स का चेप्टर नमबर टू है उसके कुछ मेजद कॉलम सही जोडी के कुश्चन देखेंगे तो हमारे पास पहला कु सेतु का सिधान किस पर आधारी थे तो अगर हम देखे तो विटिस्टोन सेतु प्रिंसिपल आप इस जिपेंड ऑन मीटर ब्रीज यहां पर भी हम इसको मैच कर देते हैं विटिस्टोन सेतु जो है मीटर सेतु के सिधान पर काम करता है किर्चाप का प्रथम नियम चांजर्वेशन का है मतलब हमारे आवेस का सं रक्षन होता है तो यहां पर होगा हमारा ऑपसर नम्बर और कर चार्ज थी तार जो अमारा metallic wire होता है वो क्या होता है तो metallic wire जो होता है उस पर ohms law अपलाइ होता है उसको हम बोल सकते कि यह owmik conductor होता है ओमिय चालक होता है . कुशन.4 है किर्चाप का दितीयनियम करता है energy का ख casting ला कंजर्वेशन करता है execut TV संभाई जा क्या ओपनीओ जो होगा उर्जा संरक्ष का सिध्दानतक्त वोगा संभू करेड़ होगा Geo संधी डायोट जंक्सन डायोट जो है उस पर ओम्सला अपलाए नहीं होता इसलिए इसको अनोमिक चालक या अनोमिक यह नॉन रिजिस्टिंग कंड़क्टर बोलेंगे तो यह हमारा मेच हो गया है पहला पेर तेकंड देखते हम सेकंड में है इसमें अब 6 अप्सन है पहला है धारा दूसरा धारा गहना तो तीसरा प्रतिरोद विशिष्ट प्रतिरोद चालकता नाइक्रोम current, current density, resistance, specific resistance, conductivity and nichrome तो first देखते हैं धारा, current का unit हमको यहां से सिलेक करना है current होता है I is equal to Q by T और Q by T के हिसाब से अगर हम देखे तो कुलाम by second होना चाहिए इसका option तो कुलाम प्रति सेकंड या कुलाम पर सेकंड इसका first answer होगा second जो है धारा घनत्व, current density current density जो है उसको हम denote करते है J से और J is equal to होता है I by A और यहां से अगर हम unit find करेंगे तो निकालेंगे unit तो क्या आएगा ampere और divide by area तो area के लिए क्या आएगा? meter square इस type का हमको answer मिलेगा तो यहां पर ampere प्रति मीटर square यह जो option है D यह उसका सही answer होगा correct answer है सही answer है ampere प्रति मीटर square थर्ड है प्रति रोद तो प्रति रोद के लिए अगर हम यहां से select करना चाहे तो प्रति रोद का तो unit होता है ओम लेकिन जो option दिये हैं उसमें अगर हम देखे तो जूल प्रति कुलाम इंटू MPR होगा इसका थर्ड का सही answer है इसको में बाद में explain करूंगा लास में फार्मूले से नेक्स्टे विशिष्ट प्रति रोद मतलब इसको में प्रति विशिष्टेंस और रेजिस्टिविटी तो और इसकी युनिट देखे तो आर एबाए एल होगी यह उसका फार्मूला आगया यहां से ओम इंटू मीटर स्क्वेर बाइ मीटर ओम इंटू मीटर से मीटर कैंसिल हो जाएगा तो युनिट आजाएगी ओम ओम गुणित मीटर यह फोर्थ एंसर चालकता अब चालकता जो है वह वह प्रतिरोध के वित्क्रम के एकवल होती है तो प्रतिरोध क्या होता है तो नाइक्रोम क्या होता है एक मटेरियल है और उससे वायर बनाए जाते हैं तो इसलिए आपर एंसर होगा वह ओगा ओम देर presents वायर और प्रतिरोध सार यह हमारा Verma का ऐसोर होगा है अब जो हमारात अप्शन था प्रतिरोध तके लिए जूल प्रतिक ऊलाम in टू यह राइड किया हुआ है ऑगाफ तो जूल बबब वौ जो है वह यूनिटी इक हूँ है और अनर्जी जो हैं उसकी यूनिट होती है जूल करेंगे तो हमको मिल जाएगा डायमेंशन फार्मूला तो इस टाइप से हमको मिल जाएगा कि हमारा जो प्रतिरोध है वो क्या होगा जूल पर कुलाम इंटू मीटर नेक्स्ट और थर्ड हम कोशन देखते हैं इस कोशन में दिया है विद्धुत उर्जा, एलेक्ट्रिकल एनरजी, आंतरिक प्रतिरोध, एंटर्नल रेजिस्टेंस विद्धुत वाकबल, एलेक्ट्रो मोटिफ फोर्स, एमेफ, किलोवाट घंटा, किलोवाट आर, एंड लास में इलेक्ट्रिकल एफिशेंस या विद्धुत सामर्द, विद्धुत उर्जा जो है उसकी अगर हम बात करें तो उर्जा का फार्मूला होता है अगर पावर का इसमें अगर हम टाइम से मल्टिप्लाय कर दे तो यह जो हमको मिलेगी यह मिलेगी energy इसका हमको फॉर्मूला मिले घॉल मिलेगा ऑइस स्कव्र biggest स्कisme इस SECRET ारु एन्टु हो जाएगा आदर इन्स एक इनक्स इंटनल रेजिस्टेंसर मिलगे था उनिट्स मेन अम होता है यहाँ इसको मेजर करने के लिए हम पोटेंशियो मेटर यूज करते हैं यहां पर घर अप्शन होगा ओल्ट पॉर्थ एक किलोवाट घंटा जो है यह यूनिट होती है एलेक्ट्रिकल एनरजी की और आपको पता होना चीह वन किलोवाट और इस इकवल टू होता है 3.6 एंटू 10 तू दपावर 6 जूल एक मोस्ट आपकोशन है जो बार-बार रिपीट होआ है और यह किसकी यूनिट होती है तो हमने का इलेक्ट्रिकल एनरजी की याद रखेंगे इलेक्ट्रिकल एनरजी और ता अप्शन है हमारा लास्ट है евे संर्थ विद्धुत् सामर्थ और और फार्मृर किर ada इस फ्रव्हां इस ट्रयब से हमारा पयर यह हो जाएगा कि थेंक्यू कर आख पर झाल झाल